नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में। राष्ट्रहित में शिक्षा, this is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. दोस्तों आज की है वीडियो मात्र 25 मिनट्स में रहेगी और नंबर ऑफ क्वेश्चंस होंगे 50, 50 क्वेश्चन मात्र करेंगे 25 मिनट्स में एक बेहतर कॉन्सेप्ट के साथ। अपने दिमाग में सेट करें, अपना स्कोर नीचे कमेंट करें। तो बिना रुके चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, बच्चे की बुद्धि लब्धि बोले तो आईक्यू 90 से 110 के मध्य है तो वह है किस तरीके का बच्चा होगा। यानी हम जानते हैं टर्मेन और बहुत सारे ऐसे साइकोलॉजिस्ट हैं जिन्होंने कई कई तरीकों से बुद्धि लब्धि को बांटा है कि कौन बच्चा कितने आईक्यू के बीच में रहेगा। बच्चे की बुद्धि लब्धि अगर वो 90 से ऊपर है, 90 से 110 है तो बच्चा रहेगा सामान्य बुद्धि का। याद रहे कि यहां से क्वेश्चंस बनते हैं कि बुद्धि लब्धि को हम बराबर में किसे रखेंगे, तो आप याद रखो बुद्धि लब्धि को हम कहते हैं इंग्लिश में आईक्यू बोले तो इंटेलिजेंस क्यूसेंट, और इसके जनक है स्टर्न। अब याद रखें कि आईक्यू बराबर क्या होता है, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड होता है, जबकि आईक्यू के मापन के जन्मदाता है मिस्टर टर्मेन। तो ऑप्शन जाएगा ए के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, बच्चे के लिए निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार अधिनियम कितने वर्ष के बच्चे के लिए लागू होता है? तो याद रखिएगा कि बच्चे के लिए जो निःशुल्क शिक्षा है वो दोस्तों 6 से 14 वर्ष के लिए है और 6 से 14 वर्ष है ऑप्शन नंबर ए में, तो हम ए के लिए रखेंगे। और याद रखें यह क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है आर्टिकल 21 ए के तहत, ठीक है ना। चलिए आगे बात करें क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, एक बच्चे की वृद्धि और विकास के लिए, एक बच्चे की वृद्धि और विकास के अध्ययन की सबसे अच्छी विधि कौन सी है? अच्छा, वृद्धि और विकास की जब भी बात होती है तो हमारे दिमाग में यह आना चाहिए कि अगर वृद्धि और विकास, हमें क्वेश्चन में ही आंसर छुपा हुआ है, वृद्धि और विकास, और विकास से हमें याद रख लेना है विकास, विकास से हमें याद रख लेना है ट्रिकी वे में विकास याद रख लेना है, तो यही इस क्वेश्चन का राइट आंसर चला जाएगा, ठीक है ना। वृद्धि और विकास दोनों अलग-अलग हैं। वृद्धि आपके शरीर की गतिविधियों को इंगित करता है, जबकि विकास आपका निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जिसको आप देख नहीं सकते। आगे बात करें ना माप सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 4, गार्डनर ने सात बुद्धि का अधिमान निर्धारित किया। अब क्वेश्चन यही से बनता है कि गार्डनर ने कितनी बुद्धि को बताया। गार्डनर ने सात बुद्धि को बताया, इनमें से कौन सी नहीं है? हमने गार्डनर का सिद्धांत आपको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाया है, एक एक सिद्धांत को पढ़ के जाइएगा। अगर आप अपने सभी सिद्धांत को खत्म करना चाहते हैं तो नीचे लिंक है, उस लिंक को क्लिक करें, मात्र एक घंटे में सारे सिद्धांत खत्म हो जाएंगे। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा भावात्मक बुद्धि को यहां पर गार्डनर ने नहीं दिया था। क्लियर है? आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 5। इस क्वेश्चन को तो मैंने जाने कितनी बार कराया, आप सभी बच्चे जानते होंगे। यदि एक बच्चे की मानसिक आयु 5 वर्ष है, हमने कहा कि वास्तविक आयु 4 वर्ष है, बुद्धि लब्धि क्या होगी? बुद्धि लब्धि को कहते हैं आईक्यू। और अगर बच्चे की मानसिक आयु है 5 वर्ष और वास्तविक आयु है 4 वर्ष, क्योंकि वास्तविक आयु इंटू मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु होता है, क्योंकि आईक्यू बराबर क्या होता है, मैं फिर से लिख देता हूं, मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड होता है, ठीक है ना। तो यहां पर मानसिक आयु पांच है, बटे में चार मैंने लिख दिया क्योंकि वास्तविक आयु है, इंटू हंड्रेड पहले से ही है, और मैंने कहा पच्चीस चक्कू होते हैं सौ, और मैंने कहा पच्चीस इंटू ये वाला पांच, और ये हो गया वन ट्वेंटी फाइव। तो आंसर किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर ए के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सिक्स, मनोविज्ञान शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है। ये पहले मैंने बताया आपको, क्योंकि इस बार मैं फिर से ले रहा हूं क्योंकि यह एग्जाम में तीन बार आया हुआ क्वेश्चन है। शिक्षा का आधारभूत विज्ञान है यह कहा है मिस्टर स्किनर ने। ऑप्शन नंबर चला जाएगा बी के साथ। चलेंगे आगे। आगे कह रहा है हिंदी अक्षर को बालक किस आयु में पहचानने लगता है। हिंदी अक्षर को बच्चा पैदा होने के कितने बाद, कितने वर्ष बाद, दो वर्ष बाद, एक वर्ष बाद, तीन, पांच, छह, दस, कितने वर्ष बाद? तो याद रखिएगा पांच वर्षों के बाद यहां पर हमारा आंसर सटीक बैठेगा, यह याद रखना है। फटाफट आगे चलेंगे क्वेश्चन नंबर एट, एलेक्सिया क्या है? आप डिसलेक्सिया पढ़ लेते हो, आप एलेक्सिया पढ़ लेते हो, जब भी लेक्सिया वर्ड आए, लेक्सिया का मतलब एल यू एक्स, इस तरीके से मैंने ट्रिक में आपको बताया था। पढ़ने की अक्षमता क्या होती है? डिसलेक्सिया होती है। इसीलिए एलेक्सिया को भी हम पढ़ने की क्षमता को मारेंगे। लिखने की क्षमता डिस्ग्राफिया होती है। इस तरीके से हम चीजों को पढ़ते हैं। तो आंसर किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर नाइन, पियाजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था कितनी अवधि तक मानी जाती है? पियाजे ने चार अवस्थाओं को दिया है। एक दिया है संवेदीगामक, जिसको हमने कहा है जन्म से दो साल, ठीक है ना। एक दिया है पूर्व संक्रियात्मक, पूर्व संक्रियात्मक को मैंने कहा है कि दो से सात साल। एक दिया है मूर्त संक्रियात्मक सेवन टू इलेवन, और मैं कह सकता हूं कि अमूर्त संक्रियात्मक के लिए ग्यारह से ऊपर दिया है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर अमूर्त संक्रियात्मक चला जाएगा, क्योंकि अमूर्त संक्रियात्मक को औपचारिक संक्रियात्मक कहते हैं। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर टेन, गर्भ में बालक के विकसित होने में कितना समय लगता है? गर्भ में जब बालक विकसित होता है तो मुझे पता है कि नौ महीने लगते हैं, और नौ महीने में अगर देखा जाए तो यहाँ पर हर महीने में तीस दिन होते हैं, तो नौ तिया सत्ताईस हुआ, और सत्ताईस के लिए मुझे कहीं ना कहीं दस दिन एक्स्ट्रा में लेने पड़ते हैं, या मुझे ऑप्शन पर निगाह डालनी पड़ेगी। तो दो सौ सत्तर के आसपास कोई ऑप्शन है? बिल्कुल देखना होगा कि ये है, ये है, ये है, नहीं है, तो मुझे दो सौ अस्सी लेना पड़ेगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर इलेवन, किस मनोवैज्ञानिक ने अपने तीन वर्षीय पुत्र का अध्ययन किया था? तो याद रखिएगा पुत्र का अध्ययन, हम सभी जानते हैं कि कहीं ना कहीं पुत्रों के अध्ययन पर जीन पियाजे को माना जाता है, ठीक है ना। पुत्रों के अध्ययन के लिए विवादों में रहे जीन पियाजे, और यहां पर पुत्रों के अध्ययन में तीन वर्षीय पुत्रों पर पेस्टोलॉजी ने अध्ययन किया। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा पेस्टोलॉजी के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, ये question very very most important है, कई बार एग्जाम में आया हुआ है। बालक का विकास कहां से कहां से स्टार्ट होता है, कहां पर खत्म होता है? तो बालक का जो विकास स्टार्ट होता है वो सिर से पैर की ओर स्टार्ट होता है। अब सिर से पैर की तरफ कहां पर है ऑप्शन? तो सिर से पैर की तरफ ऑप्शन नंबर ए में है। और याद रखें कि सिर से पैर की तरफ या मध्य से बाहर की तरफ ऑप्शंस आ सकते हैं।
कभी लिखकर आ जाए मध्य से बाहर की तरफ तो बिल्कुल आपको मार देना है, सिर से पैर की तरफ तो मार देना है, ठीक है ना, याद रखें ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। विकास के संबंध में गलत कथन कौन सा है? विशिष्ट से सामान्य की ओर विकास चलता है, सार्वभौमिक प्रक्रिया है, दिशा सिर से पैर की तरफ होती है, वर्तुलाकार गति होती है। तो याद रखिएगा तेरहवां क्वेश्चन जो आंसर चला जाएगा वो विशिष्ट से सामान्य की तरफ नहीं होता है, बल्कि सामान्य से विशिष्ट की ओर होता है। इसलिए इस क्वेश्चन में अगर ऑप्शन नंबर ये होता कि सामान्य से विशिष्ट तो ये सही हो जाता, जबकि कथन गलत पूछा था तो आंसर ए चला जाएगा। क्लियर है? आगे बात करें क्वेश्चन नंबर चौदह, गर्भाधान काल की अवधि कौन सी नहीं है? गर्भाधान में अगर बच्चे के पेट की बात करें तो ये तीनों अवस्थाएं आ जाती हैं, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, इनका कोई भी क्रम हो सकता है। आगे बात करें ये शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, ये सभी बच्चे के जन्म के बाद की अवस्थाएं होती हैं। आंसर चला जाएगा ए के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर पंद्रह, मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है मन तथा शरीर का विकास, शरीर तथा हड्डियों का विकास, शरीर तथा हृदय का विकास या आत्मा तथा मांसपेशियों का विकास। मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। हम ये कह सकते हैं इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा क्या जाएगा भैया? मानव जीवन की मनोभौतिक एकता कहलाती है। आंसर चला जाएगा मन तथा शरीर का विकास। मन तथा शरीर का विकास ऑप्शन नंबर ए के साथ चला जाएगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सोलह, गर्भ में सर्वप्रथम निर्माण होता है पैर, सिर, धड़ या फिर सभी का। तो मैं आंसर की बात करूं तो ऑप्शन नंबर किसके साथ चला जाएगा? सिर के साथ चला जाएगा। क्या जल्दी से बताओ इस क्वेश्चन का राइट आंसर। आपने सभी ने सुना होगा कि विकास शुरू होता है सिर से पैर की तरफ। अगर वो भी ट्रिक आप लगाओगे तो भी यहां पर आप भूल नहीं पाओगे। आंसर जाएगा बी के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर सत्रह, जन्म के समय शिशु के अंदर कितनी हड्डियां होती हैं? जब शिशु पैदा होता है तो हड्डियों की संख्या एक वयस्क मनुष्य से ज्यादा होती है, मतलब एक वयस्क मनुष्य में दो सौ छह होती हैं। अगर दो सौ छह से ज़्यादा हुई तो मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं दो सौ सत्तर से तीन सौ के मध्य में अगर ऑप्शन है तो मारिएगा, यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सटीक बैठेगा क्योंकि तीन सौ बीस ज़्यादा हो जाएगा, ये बाल्यावस्था में आएगा। आंसर किसके साथ चला जाएगा? ऑप्शन नंबर सी के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर अठारह, जेडपीडी का फुल फॉर्म क्या होगा? जेडपीडी का सिद्धांत किसने दिया था? तो याद रखिएगा जेडपीडी, जेडपीडी का सिद्धांत दिया है मिस्टर वाइगोत्स्की ने। और याद रखें यह एक सामाजिक अंतःक्रिया का नियम है जिसका फुल फॉर्म है zone of proximal development. Zone of proximal development, ठीक है ना, proximal development, zone of proximal development इसका फुल फॉर्म है, जिसको हिंदी में कहा जाता है समीपस्थ विकास का क्षेत्र, ठीक है ना। किसने दिया था? वाइगोत्स्की ने। किससे रिलेट करता था? समाज के सिद्धांत पर। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर उन्नीस, बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का भार कितना होता है?
बालक के जन्म के समय शिशु के मस्तिष्क का जो भार होता है वो साढ़े तीन सौ ग्राम का होता है। ऑप्शन नंबर जाएगा बी के साथ। ट्वेंटी नंबर, कल्पना जगत में विचरण होता है शैशवावस्था, किशोरावस्था, बाल्यावस्था या शैशवावस्था व किशोरावस्था। कल्पना जगत में विचरण करने वाला आप सभी जानते हो कि कहीं ना कहीं किशोरावस्था सटीक आंसर बैठेगा, लेकिन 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 क्या हम इस क्वेश्चन को ऑप्शन में सही मान लेंगे? कभी नहीं मानेंगे, क्योंकि इस क्वेश्चन का जो सटीक आंसर बैठेगा वो शैशवावस्था व किशोरावस्था दोनों बैठेगा। कल्पनाओं की जगत में विचरण करने वाला एक शिशु भी होता है और एक वयस्क भी होता है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 21, बालक मुख्य रंगों की पहचान कर लेता है। बालक मुख्य रंगों की पहचान कर लेता है। मुख्य रंगों का मतलब है लाल, नीला, पीला। पांच वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो पांच वर्ष के साथ ऑप्शन को क्लियर करेगा, क्रैक करेगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 22, छोटे छोटे वाक्यों को बोलना तथा तीन पहियों की साइकिल चलाना। यह क्वेश्चन मैंने आपको अच्छे तरीके से बताया था कि एक लकड़ी की साइकिल को बच्चे मेले से खरीद कर लाते हैं और चलाते हैं। छोटा बच्चा करेगा ना, किस अवस्था में करेगा? तो यार छोटा बच्चा करेगा तो वो शैशवावस्था होगा, सिंपल सी बात है, है ना। जन्म की बात करें तो जन्म से पांच साल तक की इसकी जो है एज होती है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित में से किस घटना की ओर बालक सर्वप्रथम आकर्षित होना प्रारंभ करता है? सर्वप्रथम आकर्षित होना किस घटना की बात कर रहा है? तो याद रखिएगा मां भी है इसमें, ध्वनि भी है, प्रकाश भी है, लेकिन मां को उसको जो है समय लगता है जानने में, लेकिन प्रकाश से वो चकाचौंध होने लगता है जल्दी ही। आंसर जाएगा ए के साथ। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 24, बालक की जिज्ञासा को किया जाना चाहिए। बालक की जिज्ञासा को शांत किया जाना चाहिए। आंसर चला जाएगा बी के साथ। उत्तेजित हमारा, सक्रिय हमारा, दमन हमारा नहीं होगा, क्योंकि जिज्ञासा जो होती है वो जानने की इच्छा होती है और जानने की इच्छा को शांत करना बहुत इंपॉर्टेंट है। आंसर जाएगा बी के साथ। और यह कार्य समाज में अभिभावक, घर का कोई सदस्य या कोई भी कर सकता है। भारत में बाल विकास की शुरुआत कब हुई थी? भारत में बाल विकास की शुरुआत को करने का समय जो है वो है उन्नीस सौ, उन्नीस सौ कितना है भैया? 1930 हो जाएगा इस क्वेश्चन का right answer option number first के साथ। क्वेश्चन नंबर 26, किशोर अवस्था में सामाजिक विकास पर जिसका प्रभाव नहीं पड़ता है वह निम्नलिखित में से कौन सी है? मतलब एक छह से, एक, बारह से अठारह साल की जो एज का किशोर होता है उसमें सामाजिक जीवन पर प्रभाव नहीं पड़ता है, सामाजिक विकास पर प्रभाव नहीं पड़ता है, वह रुचियां हैं, आवश्यकताएं हैं, असुरक्षा है या अभिवृत्ति है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है निगेटिव के लिए हमें निगेटिव, असुरक्षा का प्रभाव नहीं पड़ता है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 27, किशोर अवस्था में चरित्र निर्माण में जो अवस्था संबंधित है वह निम्नलिखित में से कौन सी है? किशोर अवस्था का मतलब है कि वही वाला 12 से 18 और चरित्र का निर्माण करना है। अवस्था संबंधित है किससे है? परंपराओं को धारण करने की अवस्था, आधारहीन आत्मचेतना की अवस्था, आधारयुक्त आत्मचेतना की अवस्था या स्वकेंद्रित अवस्था। मैं कह सकता हूं कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो 27 का ऑप्शन नंबर आधारहीन आत्मचेतना की अवस्था, ऑप्शन नंबर किसके साथ? बी के साथ चला जाएगा। आगे बात करें 28, विकास व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और योग्यताएं प्र-, प्रस्फुटित करता है, यह कथन किसका है? विकास, डेवलपमेंट निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, आप सभी को पता होगा, कभी ना रुकने वाली प्रक्रिया है, सिर से पैर की तरफ चलने वाली प्रक्रिया है, सामान्य से विशिष्ट की ओर चलने वाली प्रक्रिया है, यही विकास है। विकास व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और योग्यताएं प्रस्फुटित करता है, यह दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर चला जाएगा मिस्टर हॉर्लाइक के साथ, ए के साथ। आगे बात करें 29, किशोरावस्था एक नया जन्म है, इसमें उच्चतर और श्रेष्ठतर मानव विशेषताओं का जन्म होता है, यह कथन किसका है? किशोरावस्था 18 साल तक चलता है, यह आपको पता है। किशोरावस्था के बारे में सबसे ज्यादा अध्ययन किया है, स्टडी करी है, वो स्टैनले हॉल ने करी है। इसमें उच्चतर और श्रेष्ठतर मानव विशेषताओं का जन्म होता है, यह कथन किसका है? यह मिस्टर स्टैनले हॉल का है, क्योंकि स्टैनले हॉल ने ही इस पर ज़्यादा स्टडी करी है और एक पुस्तक लिखी है एडोलसेंस। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 30, किशोरावस्था आदर्शों की अवस्था है, सिद्धांतों के निर्माण की अवस्था है, साथ ही साथ जीवन के सामान्य समायोजन की अवस्था है। किशोरावस्था आदर्श की अवस्था माना गया है, ठीक है ना। सीखने का आदर्श काल शैशवावस्था है, ये अलग है, लेकिन एक मनोवैज्ञानिक ऐसा है जिसने अपने स्टेटमेंट में ही ये कहा है कि किशोरावस्था आदर्शों की अवस्था है, सिद्धांतों के निर्माण की अवस्था है, साथ ही साथ जीवन में सामान्य समायोजन की अवस्था है। यह परिभाषा देने वाले मिस्टर जीन पियाजे हैं और जीन पियाजे ऑप्शन नंबर बी में है। जीन पियाजे जाने जाते हैं संज्ञानात्मक विकास के लिए, ठीक है ना, याद रखें। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 31, मानसिक विकास का संबंध नहीं है। मानसिक विकास का संबंध, मानसिक विकास का मतलब है कि दिमाग से सोचने से संबंधित जो नहीं है। अवबोध, अगर आप बोधन की क्षमता देखो, यानी कोई चीज सीख रहे हो तो आपको बोध होना चाहिए, ये तो है, पॉजिटिव है। स्मृति का विकास, मेमोरी आपके दिमाग से संबंधित है। तर्क, आप अपने दिमाग से ही तो सोचेंगे, कल्पना करेंगे, ये भी है। लेकिन आपकी ऊंचाई ये दिमाग से संबंधित नहीं, आपका वजन ये नहीं है। तो याद रखिएगा इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो फर्स्ट के साथ चला जाएगा। आगे बात करें 32, मनुष्य के शरीर में हड्डियों की संख्या कम से कम कितनी होती है?
आ, कम से कम होती है, कम से कम होती है कौन सी अवस्था में? अब ये देखिएगा, आप सभी जानते हो कि शैशवावस्था में 270 से 300 हड्डियां होती हैं, बाल्यावस्था में बढ़ के हो जाती है 300 या 350 या 360 तक, ठीक है ना। किशोरावस्था की बात करें तो इसमें 206 हो जाती हैं। और मैं कह सकता हूं कि अगर देखा जाए प्रौढ़ावस्था में तो हम कह सकते हैं कि प्रौढ़ावस्था में जैसे जैसे यहाँ से बढ़ी, यहाँ से बढ़ी, फिर डाउन हुई और फिर इसमें भी लो हो जाती हैं, तो हम कह सकते हैं कि लो वाली जो संख्या है वो प्रौढ़ावस्था के साथ जाएगी। क्लियर है? आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 33, किशोरावस्था की प्रमुख समस्या क्या है? वजन बढ़ाने की, शिक्षा की, समायोजन की, अच्छे परिणाम देने की। याद रखिएगा किशोरावस्था 12 से 18 साल, किशोरावस्था की बात करें तनाव तूफान की अवस्था, और किशोरावस्था में बच्चा समायोजन करने की अक्षमता को प्रदर्शित करता है। आगे बात करें 34, किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तूफान और विरोध की अवस्था है, बच्चा बच्चा जानता है, मिस्टर स्टेनले हॉल का है। और आगे बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 35, जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की अवस्था है। जीन पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं 4 3 2 5। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर चला जाएगा वो ऑप्शन नंबर 4 के साथ, संवेदीगामक, पूर्व संक्रियात्मक, मूर्त संक्रियात्मक और अमूर्त संक्रियात्मक। आगे बात करेंगे 36, बहुत कम समय में ये वीडियो खत्म हो जाएगी दोस्तों, 15 क्वेश्चन और बचे हैं, 25 मिनट कहा था, 25 मिनट से भी कम क्वेश्चंस इसमें लगने वाले हैं। एरिक्सन के अनुसार कौन सी अवस्था में बालक अधिक पहल करता है लेकिन बहुत सशक्त भी हो जाता है, यह दोष भावनाओं की ओर ले जाता है। एरिक्सन आप सभी जानते हो मनोसामाजिक विकास के लिए जाने जाते हैं। एरिक्सन के अनुसार कौन सी अवस्था में, एरिक्सन का सबसे पहले आप सिद्धांत देखो, मैंने पढ़ाया है। 36 का आंसर किसके साथ चला जाएगा? 3 से 6 वर्ष के पास यहां पर चला जाएगा, ऑप्शन नंबर बी के साथ। बहुत जबरदस्त तरीके से याद रखिएगा, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर चला जाएगा दोष भावनाओं से संबंधित है, तो दोष वाला ऑप्शन आपको लेना पड़ेगा। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 37, मानसिक विकास को प्रभावित करने वाला कारक नहीं है। परिवार का वातावरण, धार्मिक वातावरण, परिवार की सामाजिक स्थिति या परिवार का आर्थिक सामंजस्य। 37 के साथ चला जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर धार्मिक वातावरण। याद रखिएगा धार्मिक वातावरण के साथ ऑप्शन नंबर क्रिएट करेंगे क्योंकि मानसिक विकास से संबंधित धर्म नहीं हो सकता। आगे बात करें 38, नैतिक तर्क का अवस्था, नैतिक तर्क की अवस्था, ध्यान दीजिएगा, नैतिक तर्क की अवस्था सिद्धांत किसने स्पष्टित किया है अपने सिद्धांत में? अच्छा, नैतिक तर्क के लिए जाने जाते हैं मिस्टर कोहलबर्ग, मनोसामाजिक के लिए जाने जाते हैं एरिक्सन, सिगमंड फ्रायड जाने जाते हैं मनोविश्लेषण के लिए, और शास्त्रीय अनुबंधन के लिए जाने जाते हैं पावलोव। चारों सिद्धांत को बड़ा ध्यान से देखना है। मैंने क्या कहा है? मैंने अभी आपसे ये कहा है कि कहीं ना कहीं नैतिक विकास के लिए जाने जाते हैं कोहलबर्ग, मनोसामाजिक विकास के लिए जाने जाते हैं, मनोसामाजिक विकास के लिए जाने जाते हैं ये मनोविश्लेषणवाद के लिए जाने जाते हैं, मनोविश्लेषण, ठीक है ना, मनोविश्लेषण। और अगर पावलोव की बात करें तो शास्त्रीय अनुबंधन के सिद्धांत के लिए जाने जाते हैं ये। तो आंसर किसके साथ जाएगा? ए के साथ। क्वेश्चन नंबर 39, 39 देखिएगा, वंशानुक्रम से संबंधित प्रयोग चूहों पर किसने किया? तो चूहों पर किया है मेंडल ने किया है, मटर पर भी किया है, साथ में आपको मटर को भी याद रखना है, ठीक है ना, मटर को भी याद रखना है और ऑप्शन नंबर हो जाएगा सी के साथ। आगे बात करें 40, कौन सा ऊर्जावान मित्रवत बालक का लक्षण नहीं है? ऊर्जावान का मतलब है एनर्जेटिक, मित्रवत लक्षण नहीं है, खुश मिजाज सही है, सामाजिक सही है, आसानी से चिढ़ने वाला, चिढ़ने वाला निगेटिव पॉइंट है, नहीं है के लिए हमें निगेटिव पॉइंट लगाना था, आंसर भी क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। आगे बात करें 41, किशोरावस्था प्रारंभ होती है। शैशवावस्था की बात करें तो शैशवावस्था जो स्टार्ट होती है वो जन्म से 5 साल, बाल्यावस्था स्टार्ट होती है 5 से 12 साल और यह होती है 12 से 18 साल। किशोरावस्था प्रारंभ होगी तो 12 से 18 साल, यानी प्रारंभ होने की बात है तो 12 और खत्म होने की बात अगर पूछता तो डी मारते हैं, आंसर जाएगा सी के साथ। आगे बात करें 42, पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति का संप्रत्यय। पूर्णतः प्रकार्यशील व्यक्ति का संप्रत्यय किसने दिया है? मिस्टर कार्ल रोजर्स ने दिया है, ठीक है ना। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 43, निम्नलिखित में से किसने बच्चों में वस्तु स्थैतिर्य के विकास को समझने में, बार बार क्वेश्चन आया ये, बार बार क्वेश्चन, कई बार क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देख लीजिए आप। और ये वीडियो बहुत सुपर फास्ट वीडियो थी, क्योंकि सुपर फास्ट वीडियो एग्जाम के समय दी जाती है, आप सभी को पता होना चाहिए। निम्नलिखित में से किसने बच्चों में वस्तु स्थैतिर्य को समझने में सहायता प्रदान की थी? तो हम कह सकते हैं ये जो अगर पियाजे आप मार रहे हो तो आपका जो राइट आंसर है पियाजे के साथ, पियाजे इज राइट आंसर हो जाएगा। आगे बात करें 44, सूर्य बच्चे के साथ साथ चलता है, उसके मुड़ने का अनुकरण करता है और बच्चे की बात सुनता है, यह कथन बालक की किस लक्षण की ओर इंगित करता है? आप देखते होंगे कि जब आप जाते हो रात को तो चंद्रमा भी आपको लगता होगा कि आपके साथ ही साथ चल रहा है, सूर्य भी आपके साथ साथ चल रहा है। तो यह लक्षण जो है इंगित करता है, या ऐसा बालक ही समझता है, यानी हम ये कह सकते हैं तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो सजीव चिंतन, क्योंकि बच्चे को लगता है कि ये सजीव चिंतन है और वो मेरी बात सुन रहा है या मेरी बात मान रहा है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 45। 45 देखिएगा, किसने यह दावा किया कि सभी भाषाओं में होने वाले कुछ सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं? किसने यह दावा किया कि सभी भाषाओं में होने वाले सार्वभौमिक गुण जन्मजात होते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर चला जाएगा भाषा विकास से संबंधित नोम चॉम्स्की एक बेहतरीन नाम है एक युग में जो भाषा से संबंधित है। आगे बात करें क्वेश्चन नंबर 46, फ्रायड के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी विकास की अवस्था बच्चे का ध्यान जननांगों की तरफ जाता है। फ्रायड का मतलब है सिगमंड फ्रायड ने मनोविश्लेषण का सिद्धांत दिया था। इड ईगो सुपर ईगो के बारे में भी बताया था। सिगमंड फ्रायड के अनुसार कौन सी ऐसी अवस्था है जिनमें बच्चे का ध्यान जननांगों की तरफ जाता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो लैंगिक हो जाएगा और ऑप्शन नंबर सी के साथ चला जाएगा। 47, निम्नलिखित में से कौन सा बच्चे हेतु बेसलर बुद्धि मापनी का एक निष्पादन मापनी है? यहां पर अगर हम बुद्धि का चैप्टर पढ़ेंगे तो बुद्धि का चैप्टर आप प्लेलिस्ट से जाके पढ़िएगा, बहुत जबरदस्त पढ़ाया मैंने। निम्नलिखित में से कौन सा बच्चों हेतु बेसलर बुद्धि मापनी एक निष्पादन मापनी है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर जाएगा वो चित्रपूर्ति हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर डी के साथ चला जाएगा। आगे बात करें 48, बाल मनोविज्ञान का सिद्धांत। बाल मनोविज्ञान का कौन सा ऐसा सिद्धांत है जो प्रारंभ के 4-5 वर्षों के अनुभव पर आधारित होता है? याद रखिएगा GURUJI WORLD EXAM STUDY में अगर आप शिक्षक या शिक्षिका बनना चाहते हैं तो एक एक डीप क्लास, एक एक वन लाइनर क्लास, एक एक क्वेश्चन वाली क्लास और एक एक सुपर फास्ट जैसी आज देख रहे हो, कई तरीके की क्लास यहां पर मिलती हैं और हम शिक्षक और शिक्षिका बनाते हैं आपको। बाल मनोविज्ञान का सिद्धांत एक ऐसा सिद्धांत जो मनोविश्लेषण का सिद्धांत कहलाता है गाइस, ऑप्शन नंबर ए के साथ, जो 4 से 5 वर्षों के अनुभव पर आधारित होता है। आगे बात करें question number 49, a biographical sketch of invent. Infant का मतलब होता है बच्चे की बात करें तो मैं कह सकता हूं यह किसने लिखी। एक पुस्तक है जिसका नाम है a biographical sketch of infant. 2 से 3 पुस्तक आपके एग्जाम में आएंगी या अकेले एक क्वेश्चन में एक पुस्तक पूछ सकता है। 2 से 3 पुस्तक कैसे मैंने कह दिया, क्योंकि पिछली बार जो एग्जाम हुआ था तो उसमें एक क्वेश्चन ऐसा आया था जो मिलान करने वाला था, यह पुस्तक किसकी है, यह पुस्तक किसकी है, तो क्वेश्चन तो एक ही था लेकिन पुस्तकें तो 3-4 हो गई थी ना उसमें। तो याद रखें कि एक मिनिमम क्वेश्चन बुक से आता है। A biographical sketch mister Darwin की है, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। लाइक नहीं किया है आपने अभी बच्चों ने, लाइक जरूर करें। मानवीकृत परीक्षण का अर्थ है, हम उम्मीद करते हैं, ईश्वर से प्रार्थना करते हैं आपका एग्जाम क्रैक हो जाएगा और बेहतर नंबर के साथ सब्सक्राइब कर लें बेहतर स्टडी प्लान के लिए। मानकीकृत परीक्षण का अर्थ क्या है? मानकीकृत परीक्षण का अर्थ है दोस्तों, इस क्वेश्चन में अगर देखा जाए विश्वसनीयता। मानकीकृत क्या मानक पर खरा है? बिल्कुल सही बात है, कोई क्वेश्चन अगर विश्वसनीय नहीं है तो फिर कैसे वैध है क्या क्वेश्चन? बिल्कुल वैध होना चाहिए। क्या अपने मानक पर खरा उतर रहा है? बिल्कुल होना चाहिए। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर जाएगा डी के साथ। हमने इस वीडियो को मात्र 23 मिनट 24 मिनट के अंदर खत्म किया है। हमने इस वीडियो में कहा था कि 25 मिनट में 50 क्वेश्चन करेंगे और पूरी व्याख्या के साथ सुपर फास्ट तरीके से, यानी अगर देखा जाए तो 50 क्वेश्चन में 3-3 घंटे लोग लगाते हैं और हमने यहाँ सुपर फास्ट रिवीजन भी करा दिया। Love you guys, thanks for watching video GURUJI WORLD EXAM STUDY. देश हित में, राष्ट्र हित में आप देख रहे थे GURUJI WORLD। नीचे टेलीग्राम की लिंक है, टेलीग्राम को ज्वाइन करें GURUJI WORLD EXAM के लिए। वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद।